इंडस्ट्री का एक ओवरव्यू लेते हैं। Indian Hotels के एमडी और सीईओ Puneet Chhatwal के साथ हमारे मैनेजिंग एडिटर निकुंज डालमिया ने खास बातचीत की, उनसे आउटलुक 2023 समझने की कोशिश की, ये समझने की कोशिश की कि Hospitality Sector में कितने क्या बड़े ट्रिगर्स हैं, सिल्वर लाइनिंग क्या दिख रही है और सबसे बड़ा ट्रिगर G20 समेत दूसरे और कौन से बड़े इवेंट आगे के लिए लाइंड अप है। आइए एक छोटी सी झलक आपको दिखाते हैं।
उमंग, उत्साह, चाह पर उससे भी ज़्यादा जिसे कहोगे आप एक किस्म का कॉन्फिडेंस और एक कि हमें ये करना है और हम कर सकते हैं, ये जो एक चेंज आया है इसी से इंडिया को बेनिफिट मिल रहा है, इसी से इंडिया में ग्रोथ आ रही है और इसी से, और ये भी कहना I think ठीक होगा कि जो भी सेंटर लेवल पे और स्टेट लेवल पे जो गवर्नमेंट्स जो काम कर रही हैं वो बहुत पॉजिटिव डायरेक्शन में काम हो रहा है, उससे हर सेक्टर को मदद मिल रही है। और जब हर सेक्टर में लोग अच्छा करते हैं तो खर्चा कहाँ करेंगे, लोग सिनेमा में जाएंगे या लोग होटल में जाएंगे या रेस्टोरेंट्स में जाएंगे, तो ऑटोमेटिक उससे काफ़ी हमें इम्प्रूवमेंट पहले से ज़्यादा नज़र आ रही है। और मैं तो हमेशा बोलता हूँ best is yet to come, वो इसलिए क्योंकि अभी फॉरेन ट्रैवल 1920 के लेवल पे नहीं आया है, जो हमारा जो इनबाउंड जो लोग आते थे इंडिया में वो उस लेवल पे नहीं पहुंचा है। जिस दिन वो भी आ गया, प्लस ये G20 से अगर जो मीटिंग्स होंगी उससे जो एक्स्ट्रा रूम नाइट्स और एक्स्ट्रा कॉन्फ्रेंसेज और एक्स्ट्रा मीटिंग्स होंगी, I think इनसे सबको आ, देखते हुए world cup, world cup hockey, world cup cricket, मतलब काफ़ी सारे इवेंट्स हो रहे हैं, उससे हमें काफ़ी बैकिंग और बेनिफिट मिलना चाहिए।
ऑलराइट, तो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग ट्रिगर्स दिखते हैं पूरे Hospitality Sector के लिए। Indian Hotels के स्टॉक को एक बार डिस्कस करते हैं। आ, आप बताएं वैशाली, इंडियन होटल स्टॉक को कैसे अप्रोच करेंगी अगर यहां से एक पोजिशनल व्यू लिखना हो? इनफैक्ट, हमारे साथ संतोष है, संत, वैशाली से बात नहीं हो पाएगी अभी फिलहाल, संतोष से बात कर लेते हैं। संतोष, एक सिर्फ ट्रेडिंग व्यू मत बताइए, एक पोजिशनल व्यू भी बताइए। थोड़े लंबे अगर आप नजरिए से चार्ट को देखें तो Indian Hotels के क्या टारगेट दिखते हैं अनदर 6 8 10 मंथ्स के लिए?
यस, Indian Hotels की बात करें तो इसने बहुत अच्छा आउट परफॉर्म किया था, लेकिन अब एक कंसोलिडेशन मोड में चले गया है। लेकिन अच्छी बात यह कि मेजर वीकनेस के सिग्नल नजर नहीं आ रहे, तो चांसेस काफ़ी ज़्यादा है कि कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट दिखा के फिर से अपनी रैली कंटिन्यू कर सकता है। तो एक चैनल में है, चैनल में नीचे 300 का सपोर्ट है, 350 रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। तो अगर किसी वजह से 310 से 300 के आसपास मिलता है तो बहुत अच्छा बाइंग लेवल रहेगा, और ऊपर में 350 निकालता है तो फिर एक रैली डेफिनेटली मिल सकती है 425 से 450 रुपये की ओर। तो मेरे हिसाब से खरीदारी करना चाहिए, 300 के आसपास जितना मिले और रेट कीजिए, नीचे आप 290 का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं।
ओके।